देश की महिलाओं के लिए खुशखबरी। भारत देश में महिलाओं की स्थिति कुछ ज्यादा अच्छी नहीं कही जाती, क्योंकि यहाँ महिलाओं को पुरुषों के मुकाबले कम समझा जाता है। यहाँ तक कि लड़के की शादी की उम्र लड़की की शादी की उम्र से ज्यादा है। अब ऐसा क्यों किया गया है, ये सबसे बड़ा सवाल है। देश में अब इन सब मुद्दों को लेकर सरकार सोचने लगी है, क्योंकि अब इसको लेकर सरकार भी जागरूक हो गई है और इसके लिए कुछ जरूरी कदम उठा रही है। तो दोस्तों, आज मैं आपको महिलाओं से जुड़ी कुछ इसी तरह की जरूरी जानकारी देने जा रही हूँ, जिसे जानने के बाद लड़कों का तो पता नहीं, लेकिन लड़कियां बहुत ज्यादा खुश हो जाने वाली हैं। अब वो कैसे, ये आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी, लिहाजा आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। भारत में क्या नए कानून हैं महिलाओं को लेकर? क्या सरकार बनाएगी महिलाओं को पुरुषों के बराबर? महिलाओं के लिए सरकार ने क्या उठाया नया कदम? अगर लड़की की निर्धारित उम्र से पहले शादी कर दी जाए तो क्या होगा? आखिर क्यों भारत में लड़के की शादी की उम्र ज्यादा और लड़की की कम? दोस्तों, ये बात तो आप जानते ही हैं कि भारत में बाल विवाह सदियों से प्रचलित है और ये किसी धर्म विशेष से नहीं होकर सभी धर्मों, समुदायों और वर्गों में लंबे समय से चल रही एक प्रथा है। और ये किसी धर्म विशेष से नहीं होकर सभी धर्मों, समुदायों और वर्गों में लंबे समय से चल रही एक प्रथा है। अगर देखा जाए तो वर्तमान समय में ये प्रथा ग्रामीण इलाकों में अभी भी देखने को मिल जाती है। बाल विवाह के पीछे कारणों में मुख्यतः गरीबी, अशिक्षा, पितृसत्ता जैसे कारक छिपे हैं। लेकिन आज भी भारत के कुछ हिस्सों में महिलाओं के खिलाफ होने वाली हिंसा रुकने का नाम नहीं ले रही है। एक ओर सरकार महिला सशक्तिकरण के कदम उठा रही है, तो वहीं दूसरी ओर घर से बाहर निकलने वाली महिलाओं को सुरक्षा देने में नाकाम है। अब सवाल ये है कि आखिरकार सोच और हकीकत में इतना अंतर क्यों है? दोस्तों, 2018 में थॉमसन रॉयटर्स फाउंडेशन की एक रिपोर्ट आई थी, जिसमें भारत को महिलाओं के लिए दुनिया का सबसे खतरनाक मुल्क बताया गया था। एक सौ तिरानवे देशों में हुए इस सर्वे में महिलाओं का स्वास्थ्य, शिक्षा, उनके साथ होने वाली यौन हिंसा, हत्या और भेदभाव जैसे कुछ पैमाने थे, जिन पर दुनिया के एक सौ तिरानवे देशों का आकलन किया गया था। भारत हर पैमाने में पीछे था। वहां औरतों के स्वास्थ्य और शिक्षा की स्थिति सबसे खराब थी। औरतों के साथ सेक्सुअल और नॉन सेक्सुअल वायलेंस में हम अव्वल थे और भेदभाव करने में तो हमारा कोई सानी ही नहीं था। छह साल पहले भारत में महिलाओं के साथ होने वाली हिंसा पर एक रिपोर्ट तैयार करते हुए यूएन ने लिखा था, यूं तो पूरी दुनिया में औरतें मारी जाती हैं, लेकिन भारत में सबसे ज्यादा बर्बर और क्रूर तरीके से लगातार लड़कियों को मारा जा रहा है। जबकि सरकार अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश करती है, लेकिन फिर भी कुछ इलाके और लोग इन कानूनों और नियमों का पालन नहीं करते हैं और महिलाओं पर अत्याचार करते हैं। और यहाँ बात सिर्फ महिलाओं की नहीं है, बल्कि कई बार देखा गया है कि महिला ने भी कानूनों का गलत फायदा उठाकर अपने घर वालों और फिर पति पर अत्याचार किया है। फिर इसके चलते जो सच में महिलाएं अत्याचार झेल रही होती हैं, लोग उनकी भी मदद नहीं करते हैं। जी हाँ, आज के समय में जब सरकार महिलाओं के लिए खड़ी हो रही है, वहीं एक तरफ कुछ महिलाएं ऐसी हैं जो कि महिलाओं की छवि को बेकार कर रही हैं। लेकिन बावजूद इसके भारत में अभी भी सरकार महिलाओं के लिए हर वो कदम उठा रही है जो उन्हें पुरुषों के समान अधिकार देगा। और हाल में सरकार ने ये कर भी दिखाया है। वो कैसे किया है ये मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि आखिर लड़कों की शादी की उम्र लड़कियों से ज्यादा क्यों रखी गई थी।
दोस्तों, भारत में अभी तक लड़के के लिए शादी की उम्र 21 साल एवं लड़की के लिए 18 साल निर्धारित की गई थी। बता दें कि अगर कोई भी व्यक्ति इस निर्धारित उम्र से कम उम्र में शादी करता है तो उसे बाल विवाह करार दिया जाएगा। बाल विवाह मुख्यतः परिवार द्वारा बनाई गई व्यवस्था के अधीन होते हैं, जहां सहमति का कोई स्थान नहीं होता। किंतु सहमति से किया गया बाल विवाह भी कानूनी रूप से वैध नहीं है। यदि फिर भी कोई बाल विवाह करता है तो ऐसा करने और करवाने पर दो साल की जेल और एक लाख तक का जुर्माना हो सकता है। और अगर कम उम्र में शादी हो जाए और लड़की कोई शिकायत नहीं करती, तब ऐसी स्थिति में शादी को वैध मान लिया जाता है। लेकिन अब सबसे जरूरी सवाल ये है कि हमेशा लड़के की उम्र ही लड़की से ज्यादा क्यों रखी गई है? देखिए, पुरानी मान्यताओं के हिसाब से तो इसलिए रखी गई है क्योंकि लड़के थोड़ा देर से मैच्योर होते हैं और लड़कियां बहुत ही पहले, तो इसलिए ऐसा किया गया है। कहा यह भी जाता है कि लड़कों की उम्र ज्यादा बॉडी के हार्मोन्स के कारण की जाती है। लेकिन आपको बता दें कि ये सब केवल दकियानूसी बातें हैं, वास्तव में ऐसा कुछ होता ही नहीं है। और इसी के चलते प्रधानमंत्री मोदी ने पिछले साल अपने स्वतंत्रता दिवस भाषण के दौरान कहा था कि ये सरकार बेटियों और बहनों के स्वास्थ्य को लेकर लगातार चिंतित है। बेटियों को कुपोषण से बचाने के लिए जरूरी है कि उनकी शादी सही उम्र में हो और उसके लिए सरकार हर एक मुमकिन प्रयास करेगी। भारत में लड़कियों की शादी की उम्र को लेकर हो रही लंबे समय से बहस। भारत में लड़की और लड़के की शादी की उम्र हुई समान। केंद्रीय कैबिनेट ने लड़कियों को 21 साल की उम्र में शादी करने के प्रस्ताव को दी मंजूरी। कानून के हिसाब से क्या है शादी की उम्र? दोस्तों, भारत में लड़कियों की शादी की उम्र को लेकर काफी लंबे समय से बहस होती आ रही है। बाल विवाह जैसी प्रथा पर रोक के लिए आजादी के पहले भी कई बार लड़कियों की शादी की उम्र को लेकर बदलाव किया गया। दरअसल आजादी के पहले लड़कियों की शादी की उम्र को लेकर अलग-अलग न्यूनतम आयु तय की गई थी, लेकिन कोई ठोस कानून न होने से 1927 में शिक्षाविद, न्यायाधीश, राजनेता और समाज सुधारक राय साहब हरबिलास सारदा ने बाल विवाह रोकथाम के लिए एक विधेयक पेश किया। विधेयक में शादी के लिए लड़कों की उम्र 18 और लड़कियों के लिए 14 साल रखने का प्रस्ताव था। उन्नीस सौ उनतीस में ये कानून बना, जिसे सारदा एक्ट के नाम से जाना जाता है। 1978 में इस कानून में संशोधन हुआ और लड़कों की शादी की न्यूनतम उम्र 21 और लड़कियों के लिए 18 साल कर दी गई। लेकिन अब देश की बेटियों की शादी की उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल करने की तैयारी शुरू हो चुकी है। सूत्रों के मुताबिक प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। इसके लिए सरकार मौजूदा कानूनों में संशोधन करेगी। बता दें कि मौजूदा कानून के मुताबिक देश में पुरुषों की विवाह की न्यूनतम उम्र 21 और महिलाओं की 18 साल है। अब सरकार बाल विवाह निषेध कानून, स्पेशल मैरिज एक्ट और हिंदू मैरिज एक्ट में संशोधन करेगी। दोस्तों, पिछले साल जून में टास्क फोर्स का गठन किया गया था और पिछले साल दिसंबर में ही इसने अपनी रिपोर्ट भी दी थी। टास्क फोर्स का कहना था कि पहले बच्चे को जन्म देते समय बेटियों की उम्र 21 साल होनी चाहिए थी, क्योंकि विवाह में देरी का परिवारों, महिलाओं, बच्चों और समाज के आर्थिक, सामाजिक और स्वास्थ्य पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। दरअसल बेटियों की शादी की उम्र को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में वकील अश्विनी कुमार उपाध्याय ने एक याचिका दायर की थी। उन्होंने कहा था कि लड़कियों और लड़कों की शादी की उम्र का कानूनी अंतर खत्म किया जाए। इस याचिका पर जब केंद्र सरकार से जवाब मांगा गया तो केंद्र ने बताया था कि इस मामले पर एक टास्क फोर्स का गठन किया गया है।